Hello students, welcome to Topic Touch. इस वीडियो में हम Direct और Indirect Speech की एक्सरसाइज नंबर एट सॉल्व करेंगे और यह exercise class 10th English excellent guide से ली गई है। बाकी की मैं और एक्सरसाइजेज सॉल्व करवा चुका हूँ, उन वीडियोस का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अभी हम इस एक्सरसाइज को सॉल्व करते हैं। पहला सेंटेंस देखिए, Hari said comma inverted comma start I will leave this place now. तो Indirect Speech में से किस प्रकार से कन्वर्ट करेंगे, हरी सैड और उसके बाद कंजंक्शन दैट लगेगा। सैड का सैड ही रहेगा क्योंकि ऑब्जेक्ट नहीं है, अगर ऑब्जेक्ट होता तो सैड टोल्ड में बदल जाता। और आई देखिए फर्स्ट पर्सन है तो फर्स्ट पर्सन बदलता है कर्ता के अनुसार। कर्ता क्या है, हरी। हरी का प्रोनाउन होगा ही, तो आई की जगह पे भी ही आ जाएगा। विल का वुड, लीव दिस का दैट हो जाएगा, प्लेस नाउ का देन. तो पूरा सेंटेंस क्या बनेगा, Hari said that he would leave that place then. इसके बाद दूसरा देखते हैं, राम सेड टू मी, तो हो जाएगा Ram told me, said to का टोल्ड, कंजंक्शन दैट लगेगा। अब ही थर्ड पर्सन है, ही नहीं बदलेगा, विल का वुड, इसके बाद है गो टू मुंबई और टुडे का दैट डे। तो क्या बनेगा, Ram told me that he would go to Mumbai that day. तीसरा देखते हैं, आनंद सैड, इसके बाद that, Anand said that, I है फर्स्ट पर्सन तो बदलेगा सब्जेक्ट के अनुसार, आनंद के अनुसार। आनंद का प्रोनाउन ही, आई की जगह पर भी ही आ जाएगा। सो सी की सेकंड फॉर्म है, सेकंड फॉर्म लगी है यानी कि पास्ट इंडेफिनिट टेंस है। पास्ट इंडेफिनिट बदलता है पास्ट परफेक्ट में, तो सहायक क्रिया हैड लगेगी और क्रिया की थर्ड फॉर्म, तो क्या होगा, हैड सीन। तो पहले दैट के बाद he had seen the Taj two years ago का बिफोर, ठीक है ना। इसके बाद हम आगे देखते हैं चौथा सेंटेंस क्या है, अंशु सेड टू आशा, तो सेड टू बदलेगा टोल्ड में, आशा कंजंक्शन दैट लगेगा। रेनू बिल का would go to school, tomorrow बदलता है द नेक्स्ट डे या द फॉलोइंग डे में, ठीक है ना। इसके बाद पांचवा देखते हैं, दिनेश सैड, तो किस प्रकार से कन्वर्ट होगा, दिनेश सैड दैट, आई का हो जाएगा दिनेश के अनुसार he did not, past indefinite है, पास्ट इंडेफिनिट बदलता है पास्ट परफेक्ट में, उसकी सहायक क्रिया हैड होती है और हैड के बाद नॉट लगेगा, तो ही आई बदलेगा ही में, ही हैड नॉट बाई, इसकी थर्ड फॉर्म हो जाएगी bought, B O U G H T, bought, this का दैट, हाउस यस्टरडे का द प्रीवियस डे, यस्टरडे बदलेगा द प्रीवियस डे या the day before, the day before.
छठवां, Reena said this is my cow. Reena said that, अब दिस का दिस ही रहेगा, जब कोई चीज़ पास में ही हो तो दिस बदलता नहीं है। इसका हो जाएगा वॉज। माई फर्स्ट पर्सन है, सब्जेक्ट के अनुसार बदलेगा, सब्जेक्ट रीना है, रीना का प्रोनाउन सी और सी के अनुसार माई की जगह पर हर आ जाएगा, क्योंकि माई संबंध कारक है तो सी का संबंध कारक हर और काऊ का काऊ रहेगा, फुल स्टॉप। सातवां, सविता सेड, तो Savita said that conjunction I, Savita का प्रोनाउन सी तो आई की जगह पर भी सी आ जाएगा। वर्कड पास्ट इंडेफिनिट टेंस है, पास्ट परफेक्ट में बदलेगा। हैड वर्कड, हियर का देयर, हैप्पीली। इसके बाद आठवां, ही सेड, तो ही सेड दैट आई बदलेगा ही के अनुसार, इधर ही हो जाएगा। एम का was, writing a book, these का दोज डेज, ठीक है ना, दोज डेज। इसके बाद देखते हैं नौवां, सी सेड दैट आई है, सी के अनुसार बदलेगा सी में, और सेल जो है वुड आ जाएगा, वुड लीव ऑल दीज का दोज पेपर्स हियर का देयर, तो हो जाएगा सी सेड दैट और आई की जगह पे क्या आना, she would leave all those papers there. Last है जेम्स सेड टू रानी, तो James told Rani conjunction that, I James के अनुसार हो जाएगा ही, हैव का हैड, डन योर रानी के अनुसार, रानी का प्रोनाउन सी और योर की जगह पर आ जाएगा हर, वर्क टुडे का दैट डे। तो इस तरीके से एक्सरसाइज कंप्लीट होती है। वीडियो अगर आपको पसंद आई है इसे लाइक कीजिए, चैनल पर यदि आप नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।